पानी पानी जपते जपते प्यासा ही मर जाएं पानी पानी जपते रहे प्यास लगने पर उसको पीए ना आग लगने पर उसका इस्तेमाल ना करें तो पानी पानी जपने का कोई मतलब नहीं रह जाता है किसी भी विचार और शब्द को धारण करके उसमें डूब जाना, उसके हर कण को जानना, समझना और अमल करना, उसके ग्यान के प्रकाश से अपनी आत्मा को शुद्ध करना, फिर उसके प्रकाश से दूसरों में निस्वार्थ प्रकाश डालना होता है. ये उस आत्मा में महसूस किया जाता है, जहां प्रेम और समर्पन की भावना से जिसने उस प्रकाश को पा लिया हो, फिर उसमें ऐसी मिठास और खुश्बू पैदा हो जाती है, जिसका असर हजारों मीलों दूर तक भी महसूस किया जा सकता है, वो हमेशा सत्य के मार्ग पर अपना जीवन व्यतीत करता है, रवी पुरुशार्थी